Hello guys and welcome to this video. इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नए ऐप के बारे में। इस ऐप का नाम है koo और ये रिसेंटली बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो रहा है। ये ऐप इतना ट्रेंड क्यों हो रहा है? क्योंकि कुछ यूनियन मिनिस्टर्स ने, जैसे कि रविशंकर प्रसाद जी हैं, पीयूष गोयल जी हैं, chief minister of Madhya Pradesh Shivraj Singh Chauhan, इन्होंने अपने पर्सनल twitter हैंडल से इस ऐप को प्रमोट किया है। लोगों से ये बोला है कि आप जो है इस प्रमो इस ऐप को ओपन करें, इस पे अकाउंट बनाएं और इस ऐप पे जाएं। अब इस ऐप में है क्या, ये देखिए, ये एक Indian Express, the Indian Express का ये आर्टिकल है। इसमें लिखा है कि जो koo के सीईओ हैं, सीईओ हैं राधाकृष्णन, उन्होंने कहा है कि koo जो कि इंडियन बेस्ड ऐप है, ये एक बेंगलोर की कंपनी ने बनाया है, ये ऐप आपको अलाउ करेगा आपकी रीजनल लैंग्वेज में यूज़ करने में। और यहाँ पर साथ में एक और इकोनॉमिक्स टाइम का आर्टिकल है, यहाँ पर लिखा हुआ है koo app wins Atmanirbhar Bharat app challenge. एक जो है ऐप चैलेंज हुआ था, एक कंपटीशन जैसा हुआ था जिसमें बहुत सारे ऐप्स ने पार्टिसिपेट किया था, उसमें koo ने भी पार्टिसिपेट किया था। एक चिंगारी जो टिकटॉक का एक सब्स्टिट्यूट है इंडिया में, उसने भी पार्टिसिपेट किया था और उसमें जो koo app है उस वो इस कंपटीशन को जीत गया था। तो इसलिए ये रिसेंटली बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ है। उसके बाद इसने बहुत ज़्यादा यूज़र्स जो हैं वो गेन किए हैं। ये स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स आप देख सकते हैं, जैसे आ, सोनल गोयल आईएएस हैं, ये बहुत बड़ी आईएएस हैं, बहुत पॉपुलर हैं, इनके बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स हैं इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर भी इनके बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये कुछ मेरे सोशल हैंडल्स हैं। इंस्टाग्राम पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक्डइन पर मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं और मीडियम का यहाँ पर मैंने अपना यूज़र नेम दिया हुआ है, उस पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर मैं अपने ब्लॉग्स जो हैं वो पोस्ट करता रहता हूँ। तो बात करते हैं कि ये koo जो है ऐप जो है वो लॉन्च कब हुआ था। koo के जो सीईओ और फाउंडर है राधाकृष्णन, उन्होंने बताया कि 2019 नवंबर में उन्होंने इस ऐप पर काम करना शुरू कर दिया था और 2020 मार्च में उन्होंने ये ऐप जो है वो लॉन्च कर दिया गया। लेकिन मार्च में जैसा हम सबको पता है कि कोविड आ गया और कोविड के बाद पूरी दुनिया दुनिया जो है वो थम सी गई, तो किसी को भी इस ऐप के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं मिल पाई, ज़्यादा लोगों को पता नहीं चल पाया। और रिसेंटली अब ये ऐप जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया है, क्योंकि मैंने आपको बताया कि आत्मनिर्भर जो आत्मनिर्भर भारत का जो कंपटीशन था, जो चैलेंज था, वो इसने जीत लिया है और उसके बाद किस तरीके से यूनियन मिनिस्टर्स ने इसको प्रमोट किया है, अब इसलिए ये जो है बहुत ज़्यादा हाइप्ड अप हो चुका है। अब देखिए मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, देखिए जैसे टेलीकॉम जो हमारी मिनिस्ट्री है, आईटी मिनिस्ट्री है, इंडिया पोस्ट है, ये सारी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं वो इस ऐप पर आ गई हैं और वो कह रही हैं कि आप इसे यूज़ करें, आत्मनिर्भर बनें और जो इंडियन बेस्ड है, जिससे हमारा डेटा जो है वो इंडिया में रहे, इसको ये as a substitute of Twitter इसको प्रमोट कर रहे हैं।
अब ये koo है क्या और ये बनाया किसने है? koo जो है एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म है। माइक्रो ब्लॉगिंग क्या होता है? ब्लॉगिंग वही है कि आप अपने thoughts, ideas through the content, अब वो वीडियो हो सकता है और आपका इमेज हो सकता है, लेकिन यहाँ पर एक वर्ड है माइक्रो। माइक्रो आपको एक लिमिट दी जाएगी, उन लिमिटेड वर्ड्स में आपने, आपको अपने व्यूज़ जो हैं वो प्रेजेंट करने हैं। और koo जो है वो 400 कैरेक्टर्स की आपको लिमिट देता है। ये जो ऐप है वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ने बनाया है, बॉम्बीनेट उनका नाम है और ये बेंगलोर बेस्ड कंपनी है जो कि 2015 में स्टार्ट हुई थी। यहाँ पर इनके फाउंडर्स के भी नाम लिखे हुए हैं, मैंने आपको बताया कि राधाकृष्णन जो इसके फाउंडर भी हैं और सीईओ भी हैं, साथ में मयंक जो हैं इसके को फाउंडर हैं। अब स्पेशल क्या है koo के बारे में, स्पेशल क्या है? twitter ऑलरेडी है, इतना फेमस है, उसके बाद और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, तो koo के बारे में इतना ज़्यादा, ये इतना ज़्यादा प्रमोट क्यों किया जा रहा है? देखिए, जो मेन चीज़ बताई जा रही है वो ये बताई जा रही है कि आप अपनी लैंग्वेज में koo को यूज़ कर सकते हैं। जैसे अगर मैं हिंदी यूज़ करता हूँ, अगर मैं हिंदी बोलता हूँ कि तो फिर koo क्या करेगा, वो हिंदी बोलने वाले जो लोग हैं, जिन जो यूज़र्स हैं, उन, उनको मेरा कंटेंट दिखाएगा और उनकी प्रोफाइल मुझे दिखाएगा। इस तरीके से ये इस ऐप पर काम कर रहे हैं। अब कंटेंट पॉलिसीज़, कंटेंट पॉलिसीज़ जो हैं वो koo की क्या क्या हैं, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जो हमने पॉलिसीज़ पर जो कंट्रोवर्सी देखी, व्हाट्सएप पे जिस तरीके से पॉलिसीज़ लॉन्च हुई और किस तरीके से कंटेंट मतलब उसकी जो कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई, इसलिए इस बात पे भी ध्यान दिया जा रहा है कि कंटेंट पॉलिसीज़ koo में क्या रहेंगी। तो koo ने फ़िलहाल तो यह कहा है कि फ्री एक्सप्रेशन प्लेटफॉर्म है, आप कुछ भी बोल सकते हैं अनटिल और अनलेस ये किसी की लाइफ को डायरेक्टली अफेक्ट ना करें। जैसे अगर कोई जो अकाउंट है वो किसी को डेथ थ्रेट्स दे रहा है, ऐसी चीज़ें अभी इस पर अलाउड नहीं है। लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि टाइम के साथ, टाइम के साथ आगे आगे वो अपनी पॉलिसीज़ को आगे अपडेट करते रहेंगे और यूज़र्स को अपनी पॉलिसीज़ के बारे में बताते रहेंगे। अब बात ये आती है कि क्या सिर्फ koo ही हमारे पास ऑल्टरनेटिव है twitter के लिए? तो नहीं, ऐसा नहीं है। कुछ दिनों पहले एक twitter ऐप भी आया था और उसको भी इसी तरीके से प्रेजेंट किया गया था कि ये एक स्वदेशी ऐप है, विदेशी के खिलाफ आप आवाज़ उठाओ और इस पर स्वदेशी ऐप को यूज़ करो। कुछ मिनिस्टर्स ने उसके बारे में ट्वीट भी किया था और कुछ मिनिस्ट्रीज़ ने उस पर अकाउंट भी बनाए थे। तो इसी तरीके से पहले twitter को भी एक तरीके से प्रमोट किया गया था। तो अब देखना ये होगा कि ये वाला ऐप जो koo app है वो कितना ज़्यादा आगे तक चलता है, कितना इसमें पोटेंशियल है। मेरा पर्सनल ओपिनियन इस ऐप के बारे में ये रहेगा कि आप एक बेसिक फीचर पे कि ये ऐप आपको अलाउ करता है आपकी रीजनल लैंग्वेज या फिर आपकी लोकल लैंग्वेज में बात करने के लिए और आपको ये कनेक्ट करेगा उन्हीं लोगों के साथ, तो ये बस इतनी चीज़ आपके लिए काफ़ी नहीं होगी। हालांकि क्योंकि इतने सारे मिनिस्टर्स ने इसको प्रमोट किया है, लोग भी इस पर जैसे जैसे यूज़र्स जो हैं वो ये गेन कर रहा है, देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि किस तरीके से ये आगे जाता है।
आ, इस वीडियो में बस इतना ही। आगे मिलते हैं दूसरी वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, किसी और नई बात पे। Thank you for watching, thank you.